Yojana in Hindi YouTube channel पर आपका स्वागत है। pension धारकों की एक बार फिर से बल्ले बल्ले हो गई है, क्योंकि pension धारकों के खाते में pension का पैसा जो भेजा गया है चार हज़ार पाँच सौ रुपये, चार हज़ार पाँच सौ रुपये नवंबर महीने की इस तारीख में यह pension रिलीज़ किया गया है। और किस तारीख में यह pension का पैसा रिलीज़ किया है और किन pension धारकों को यह पैसा मिला है और कितने pension धारकों को यह पैसा मिला है और किस ज़िले में यह pension का पैसा भेजा गया है, हम आपको इस वीडियो में यही जानकारी देने वाले हैं। तो अगर आप भी एक pension धारक हैं और आप अपनी pension आने का इंतज़ार कर रहे हैं तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और जानिएगा कि कहाँ पर पंद्रह सौ रुपये महीना के हिसाब से पैंतालीस सौ और पैंतालीस सौ रुपये का pension pension लाभार्थियों के खाते में रिलीज़ किया गया है और किन pension लाभार्थियों के खाते में दिव्यांग, विधवा या वृद्धावस्था में से किसके खाते में यह pension का पैसा भेजा गया है। तो चलिए वीडियो को शुरुआत करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक करिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो साथियों, आप यहाँ पर देख सकते हैं, हम पूरे नवंबर के महीने का अपडेट आपको यहाँ पर देते रहे हैं कि किस किस तारीख में pension का पैसा रिलीज किया गया है। आप यहाँ पर देखिएगा और किस ज़िलों में pension का पैसा रिलीज़ किया है। पिछला वीडियो हमने बनाया था कि सात नवंबर को pension का रिलीज़ किया गया है और अब जो ताज़ा अपडेट है वह सोलह नवंबर 2023 का है, जिसमें सत्रह हज़ार नौ सौ बयालीस vidhwa pension लाभार्थियों को उत्तराखंड के पौड़ी गढ़वाल ज़िले में यहाँ पर pension भेजा गया है। यानी कि जो ताज़ा अपडेट है वह 16 नवंबर 2023 का है, जिसमें सत्रह हज़ार नौ सौ बयालीस pension लाभार्थियों को नवंबर महीने में pension भेजा गया है और यह पौड़ी गढ़वाल ज़िले में भेजा गया है। और ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, यह उत्तराखंड राज्य की ऑफिशियल वेबसाइट है। आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं अपना कि pension आया है या नहीं आया है और किस ज़िले में pension भेजा गया है। और आप जानते हैं कि पंद्रह सौ रुपये महीना के हिसाब से pension भेजा जाता है उत्तराखंड राज्य सरकार की तरफ से, और तीन महीने का pension यह पैंतालीस सौ रुपये के हिसाब से pension दिया जाता है। और यह जो pension दिया जा रहा है अभी जनवरी से मार्च तक का pension दो हज़ार तेईस चौबीस का pension लाभार्थियों के खाते में दिया जा रहा है। तो यही था ताज़ा अपडेट, ताज़ा न्यूज़ pension को लेकर के कि किस ज़िले में pension को किस तारीख में भेजा गया है और कितने pension लाभार्थियों को यह pension भेजा गया है। तो वीडियो अगर आपको थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो एक लाइक शेयर कमेंट जरूर कर दीजिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और जानकारी के साथ।